हेलो एंड बेलकम बेक टू मैं चैनल आज हम इस वीडियो में आपको बोट नेक कुटती की कटिंग करना सिखाएंगे प्लीज वीडियो को एंड तक देखिएगा यहाँ पर मैंने फ्रेंट पार्ट के लिए कपड़ा लिया है प्रेंट पार्ट की ड्राफ्टिंग करेंगे पहले हम बोट नेक कुटती बनाएंगे हम इससे इस तरह से रखेंगे हम फ्रेंट पार्ट के कपड़े को पहले हम लंबाई का निशान लगा हैंगे जितनी आपकी लंबाई है उसमें half इंच एड करें क्योंकि नीचे फोल्ड नहीं होगा इसमें बॉर्डर लगा हुआ है मैंने यहां पर 40 इंच पे निशाल लगाया है यहां पर हम 7 इंच का शूल्डर लेंगे क्योंकि यह बोट नेक है इसमें ज्यादा लेते हैं शूल्डर आर्मॉल भी 7 इंच पे लेंगे बोट नेक में हम 7 इंच लेते हैं आर्मॉल और शूल्डर दोनों हुई यहां पर चेस्ट का चौथा भाग लगाएंगे 32 इंच है मैं यहां पर चेस्ट 8 इंच पे निशाल लगाएंगे 14 इंच पे कमर के लिए निशाल लगाएंगे 21 इंच पे हिप के लिए निशाल लगाए इतना ही हमें नीचे घेरा लेना है साड़े आठ इंच आपस में सभी निसान को जोइंट करेंगे आपको चौथा भाग ही लेना है चेस्ट और कमर हिप तीनों का चौथा भाग लेते हैं हम यहां पर ड्राक्टिंग में दो इंच मार्जन लिया है मैंने कपड़े में एक इंच हम निशान लगाएंगे और बैक कार्मूल का शेप देंगे कॉर्णर से चार इंच के लिए हम बोटनेट पे निशान लगाएंगे एक इंच हम तीरे को डाउन करेंगे इस तरह से जो हमने शूलडर दिया है इसको एक इंच हम डाउन कर देंगे क्योंकि नेक बहुत छोटा है बैक साइड का इसलिए यहां पर 1.5 इंच उपर इंच टेप इस तरह से रखेंगे हाफ इंच बाहर को निकालेंगे और फ्रंट आर्मूल का शेप देंगे अब इसकी हम कटिंग करेंगे नेक हमारा बुक्रम पर कटेगा इसने नेक छोड़ देंगे नेक कटिंग नहीं करेंगे यहां पर शूल्डर डाउन किया है मैंने एक इंच तो उसे भी कट करेंगे इस तरह से अब हम बैक पार्ट के लिए कपड़ा लेंगे इस तरह से जितनी हमारी फ्रंट पार्ट की चोड़ाई है उसी के हिसाब से लेंगे कपड़ा जाधा नहीं लेंगे इस तरह से फ्रेंट पार्ट को बैक पार्ट के उपर रखें नीचे तुरुपाई के लिए मार्जल लेंगे बैक पार्ट के लिए आप देख सकते हैं इसी शेप में हमें कपड़े को कट करना है जितना हमारा फ्रेंट पार्ट है दोनों को बराबर कट किया है हमने इस तरह से निशान लगाएंगे फ्रेंट पार्ट को अटा देंगे इस तरह से एने से कट करेंगे फ्रेंट पार्ट को लेंगे और फ्रेंट आर्मूल कट करेंगे इसका अब हम स्लिप्स के लिए पार्ट करेंगे यहां पर मैंने चार भाग में कप्रा लिया आप देख सकते हैं चार फोल्ड में लिया है दो यह उपर हैं दो नीचे दो इंच बहार को इंचे टेप निकालेंगे क्योंकि दो इंच की मैं पट्टी जॉइंट करूंगी डिजाइन के लिए स्लिप्स में जितनी आपकी लंबाई है लंबाई हमारी है पंदरा इंच पंदरा इंच पर निशान लगाएंगे दो इंच नीचे को छोड़ा हुआ है मैंने इस तरह से सीधा निशान लगाएंगे यहां पर चेश्ट का चौथा भाग लेते है माइनस धाइंच लेते हैं चोड़ाई इंच की धाइंच नीचे की और लेंगे आप धाई ये तीम इंच ले सकते हैं इस तरह से शेप देंगे यहाँ पर मूरी का निशान लगाएंगे जितनी भी उसके हाफ लेंगे और एक सीधी लाइन इस तरह से बना देंगे माजल लेंगे और इसे कट करेंगे अब यहाँ पर फ्रेंट आर्मॉल कट करेंगे इस तरह से दो पार्ट नीचे छोड़ेंगे दो उपर उठाएंगे वीडियो को एंड तक दिखने के लिए थैंक यू सो मच प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें करेंगेश करेंगे बना नीचेश अतै करेंगे माज़ेंगे थैंकिसरी का प्लीज रटने करेंगे, यहाँ अशने स्वाइक प्लीज नीचे डिते झाम Leo अवैजियो को एंशने अव Midi-ście उन भीका सेंशने किसे दोरी कमике करेंook झाल झाल